करके लेकिन बेटा यूट्यूब पे डालेंगे हम वहां से लेलियो क्योंकि ऐसे जो है ना इतना बरा वीडियो जाएगा नहीं कभी तो हम उसको यूट्यूब पे डालेंगे वहां से देख लियो अब next है हमारा iterative SDLC model लिखोगे iterative SDLC model लिखिगे जाएगा देख नेहम का आज लो है कि लिए वहां अगे कि से लिखेज़ reformed, reformed means, sudara hua, model of waterfall. As we know, in the waterfall model, we never enter from next stage to previous stage. As a result, we are going to this model do not support editing. Editing means changing. Iterative waterfall model allows us to perform a change within the system. system, system ke under mein aap change kar sakte ho. But, this change occur after the completion of all phases. waterfall model was said that if you are in the next phase, you can not go to the previous phase. So, when you are building the system, when you are building the system, when you are building the system, if you are working on a phase or in the other phase, you are building the previous phase. The previous phase was not in the waterfall. This system, if we have done one time, we have done one time, design, coding, everything we have done, then we will not do it again. in the process. We'll say since, ummm皆 number in the system. Ienterative waterfall model का कि अगर चेंज करना चाहे तो वो चेंज पॉसिबल हो उसके लिए हम लोगों ने इटरेटिव वाटरफॉल मॉडल करता है कि चेंज पॉसिबल है लेकिन ये चेंज होगा कब सारा फेज कंप्लीट करने के बाद मतलब S.R.S. कर लिया, डिजाइन कर लिया, उसके बाद में S.R.S. कर लिया, डिजाइन कर लिया, डिजाइन कर रहे हैं, उस दौरान में हमारे पास में कोई नया कॉंसेप्ट आया, तो उस दौरान में, डिजाइनेशन के दौरान में उसको नहीं जोरा जा सकता, उसको जोरने के लिए हमको डिजाइनेशन के बाद उसका इंप्लिमे करेंगे अगर कोई नया कॉंसेट जोड़ना होगा तो उसके सारे फेज को कम्प्लीट करेंगे और सारा फेज कम्प्लीट करने के बाद हम लोगों ने उसमें कुछ नया जोड़ देंगे बात समझ रहा मेरा जैसे आपको हमने कहा कि भाई तुम दस पन्ना लिखो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नौ दस दस पन्ना लिखने को बोला और चार पन्ना जब आपने लिख लिया तो हमने आपको कहा कि भाई दूसरे पन्ना में ये सारी चीजे भी लिखनी थी त समझ भाई बात या बाउंस हो गया क्या बोल लाए इसका अगर डाइग्राम बनाओ तो कुछ ऐसा बनेगा S.R.S. Analysis, Design, Implementation, और उसके बाद maintenance ये define करने के बाद आगर हमको इसमें कोई change करना होगा तो फिर से कहाँ पर जाएंगे SRS फिर से analysis फिर से design फिर से implementation इस तरीके से SRS होगा तब फिर analysis फिर design ये समझ में आ रहा तो ये मेरा काउं सा model iterative का मतलब होता है बाई कौन बताएगा looping देख gör ने लूप हो रहा है क्यों नहीं हो रहा हुआ है looping नहीं हो रही है दीख रहा है ये मतलब अगर आप इस phase पे हो, यहाँ पे काम कर रहे खो यहाँ पे काम कर रहा हो आप कोई नया concept को आया है तो हमने अब इस दोनों phase को complete करना है फिर से नया से srs होगा, फिर से analysis होगा, फिर से डिजाइन होगा, फिर से implementation होगा, फिर से maintenance होगा बताब समझा कि bounce हो गया क्या बोल ला है इस model को हम लोग कौन सा model बोलते थे iterative waterfall model तो जो मेरा iterative waterfall model होगा वो हमारे drawback को दूर करेगा कौन से drawback को दूर करेगा कि जो हम कोई change नहीं कर पा रहे थे editing नहीं कर पा रहे थे system डिजाइनेशन के बाद अगर उसमें कुछ नया जोरना होगा तो वो चीज़े support नहीं कर रहा था system तो उसके लिए हम लोगों ने किस का concept रखा iterative waterfall model अब बात आ गई कि अगर iterative waterfall model अगर हम लोग बना लिए तो इसके बाद का concept आ कि भाई अगर system हमने बनाया तो उसमें तो customer आके हमको बार-बार disturb करेगा कोई system अगर हम बना रहे हैं तो customer आकर के भाई वार बार डिस्टर्ब करेगा कि हाँ भाई design right यह देखो इस जगा बराबर change करना है उभा आएगा दो दिन बाद गाएगा इस्ट बना कि पिर तिसरे दीन लाbnamy ऐसा नहीं이सा बना दो, ऐसा नहीं, ऐसा बना दो, तो वो बराबार हमको आकर के क्या करेगा, डिस्टर्ब करेगा, कोई भी कस्टमर कभी सर्टिस्फाइड होता ही नहीं, आप नहीं, तो कपड़े के दुकान पर जा करके देख लो, आप एक जीन्स निकल वाओगे चेक करवाने के लिए, तो उस जीन्स को देखोगे, और कोगे ये चीक नहीं लग रहा है, दूसरा दो, फिर दूसरा देख लोगे, तो कभी सर्टिस्फाइड नहीं हो सकता, तो कश्टमर तो कभी सर्टिस्फाइड हो गई ही, हर बार आकर के हमको कहाएगा हमारा इस इट्रेटिव मोडल का भी, इसमें चेंजिंग तो पॉसिबल थी, लेकिन बार बार कश्टमर आकर के हमको क्या करता था, तो इस ड्राबैक को हटाने के लिए हम लोगोंने concept लिया किसका? प्रोटो टाइपिंग का, किसका concept लिया? प्रोटो टाइपिंग, तो प्रोटो टाइपिंग is also a technique of SDLC, system designation का या system जो बोलोगे development का, system development का एक और technique है हमारे पास में प्रोटो टाइपिंग, प्रोटो टाइपिंग क्या होता है कि प्रोटो टाइपिंग में जो भी system customer हमारे पास में बनवाने आता है, ठीक है जी? जॉन साभी system वो बनवाने आएगा, उस system का सबसे पहले हम उसको एक गो dummy दिखाएंगे, dummy बुछता है? मॉवाइल खरीदने जाता है तो dummy देता है, देखाए कभी? dummy कहने का मतलब होता है sample, sample समझता है? नमूना, एक नमूना उसके सामने में paste करेंगे, समझा? सक्षम के जैसा एक नमूना दे देंगे उसके सामने में, देख भाई, ऐसा चाहिए तूगो, बोलेगा नहीं भाई, ऐसा नहीं चाहिए, तो फिर से क्या करेंगे? फिर से दूसरा sample निकाल करके बना करके उसको बनाया, जिसको हम लोगों ने कहा प्रोटो टाइपिंग, प्रोटो टाइपिंग में क्या करते थे? कि कस्टमर अगर किसी system का request लेकर के आगया हमारे पास, तो उसके सामने में उस system का एक छोटा सा model तैयार कर लेते थे, मतलब एक छोटा सा dummy, एक छोटा सा नमूना बनाते सामने में बैठ कर गे, कि हम आप system में यही सब चाह रहे हो, वो agree हो जाता है, वो कहता है नहीं नहीं, इसमें थोड़ा सा और चेंज कर दीजे, तो फिर से उसका हम लेक एक नमूना बनाए, फिर से उसको उसी नमूना को दिखवाए, फिर बोला यही सब चाहते हो system में, मतल जब designation phase में हम लोग तब तक नहीं आएंगे, जब तक वो customer इस चीज के उपर में क्या नहीं हो जाता है, agree नहीं हो जाता है, जब तक मेरा customer, SRS और analysis पे agree नहीं हो जाएगा, SRS छोड़िये, analysis छोड़िये, SRS में जब तक agree नहीं हो जाएगा, कि हमारे system का यही requirement है, यही specifications है, क्योंकि बाद में यह भी हो सकता है, कि जौन सा system आप design कर रहे हो, customer बाद में आकर के बोले कि भाई, यह तो हम कहीं नहीं रहे थे आपको करने के लिए, आपने ऐसा क्यों कि prototyping SDLC model है, यह हमरा एक तरीके का perfect model है, prototyping में हम लोग क्या करते हैं, जो भी मेरा customer होता है, customer के सामने में system का, quick design करते है, quick designation समझता है, quick designation समझता है, तुरत में design किया, customer से, उस system का हम लोग उने quick design किया, customer के सामने में ही बैठ कर गए, SRS किया, quick design किया, customer को दिखाया कि भाई, इससे verification लिया, आप यहीं चीज़ चाह रहे हो, customer कहता है कि नहीं, हम यह चीज़े नहीं चाह रहे, तो फिर से उसको क्या किया, modify किया, फिर से उसक quick design किया, फिर से customer के सामने में रखा, तो वो customer को एक ही जगह पे हम उसको goal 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 घुमाते रहते हैं, और जब तक घुमाते रहते हैं, जब तक वो यह न बोल दे, कि हमको इसी system का requirement है, बात समझा, अजब वो यह चीज़ एगरी कर लेता है, कि हमने इसी system की requirement है, तब हम लो लिखवा करके, sign one करवा करके रख लेते हैं, उसके बाद में आब उसका designation करेंगे, implementation करेंगे, maintenance करेंगे, मतलब समझा की नहीं समझा, प्रोटोटाइपिंग समझ में आ है, प्रोटाइपिंग क्या चीज़ है, नहीं है, नहीं है पकर में, इसको मिटा में है, देखो, प्रोटोटाइपिंग जो है, ये भी हमारा एक तरीके का system development का steps है, खिके जी, और इसमें सबसे पहला काम हो, लोग क्या करते हैं, प्रोटोटाइपिंग करते हैं, प्रोटोटाइपिंग कहने का मतलब कि customer से उस system के design के regarding, हाग का हवालत है, यहाँ भाई हम यही चीच चार है, जैसे अगर हमने कोई system design किया, तो अगर हम प्रोटोटाइपिंग करते हैं, तो प्रोटोटाइपिंग के दौरान में होता है, SRS, देख लो पहले model समझ लो, SRS के बाद में होगा हमारा quick design, quick design हो गया, उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, customer verification, customer verification के बाद में क्या करेंगे, modification, फिर से SRS, अगर no हुआ तो modification, yes हुआ, तो हम लोग in कर जाएंगे उसी phase में, design, implementation, maintenance, जान दर इदर हम क्या कह रहे है, यह जो मेरा है, इस process को हम लोग बोल ला है, इस process को हम लोग बोल ला है, prototype, जो box के अंदर में जो process है, इसको हम लोग क्या बोल ला है, prototype, prototype में क्या करते है, system requirement and specifications देखते है customer का, customer का system requirement और specifications हमको मालूम हो जाता है, तो उस system का एक dummy बना लेते है, dummy कहने का मतलब एक छोटा सा नमूना तयार कर लेते है, और machine पे नहीं, मतलब उसका hardware नहीं, उसका एक paper पे उसका नमूना तयार कर लेते हैς, पेपर पे जब नमूना त्यार हो जाता है तो वो customer को दिखाते हैं, customer देख करके बोलता है कि हाँ भाई हमको यह system चाहिए कि इसमें कुछ और reformation चाहिए, अगर वो कहता है कि नहीं इसमें थोरा सा सुधार करने के ज़र होते हैं, तो उस modifications को करते हैं, उसके modifications को note करते हैं, यह LinkedIn करते हैं, फिर से उसका quick design करते हैं, फिर से उसका customer का verification लेए अगर customer बोलता है कि नहीं, थोरा सा और सुधार कर दीजे, तो फिर से किसको समझ में नहीं आ रहा था इस process को हम लोग क्या बोलना है prototype model इसको हम लोग क्या बोलते है prototyping prototyping बराबर पुछा हुआ question है कि what is prototyping and why it is necessary अब बताओ prototyping से क्या फायदा मिलेगा prototyping का सबसे वारा फायदा यह होगा कि customer जो चाह रहा है वही system बनेगा क्या बोलता है दूसरा फायदा यह है कि customer system design हो जाने के बाद यह नहीं कह सकता कि हमको यह नहीं चाहिए क्या बोलता है तीसरी चीज़े है कि customer जो system developer है जो system developer है वो कभी loss में नहीं जाएगा मतलब समझ रहा है उसका effort जो है effort लगना कब start होगा जब उसका क्या complete हो जाएगा prototype जब उसका complete हो जाएगा तब वो अपना effort लगना start करेगा हमाई design करेंगे implementation करेंगे maintenance करेंगे क्या बोल ला है बात समझ रहे है न मेरी तू अपना effort लगना कब से start करेगा जब मेरा customer fully यह बोल दे कि हाँ हमको यही चाहिए समझागी नहीं इसका demerit क्या होगा कौन बताएगा बोलो रहे Sanju Kumar क्या demerit होगा इसका what are the demerit of prototype model merit तो इतना सारा समझ में आ रहा है demerit क्या होगा what are the demerit of prototyping बोलो भाई आदर्स रंजान demerit क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या होगा पहिसा तो बाद में लगा रहे होगा यह जो है यह वाला model जो है यह बहुत पैसेंस की चीज़े डिजाइन करना जो है यह बहुत पैसेंस का काम है कोई पगला customer आ गया तो हर बारु कहागा कि हम कोई नहीं चाहिए हमको और modify कर दो तस्तुबा से साम तक उसी का prototyping में लगे रहो तो यह irritate कर देता है किसको developer को irritate कर देगा भार दिन वही कप्रा के दुकान पर गया तुको कप्रा लेना है भार दिन का रंग को कप्रे देखा वा खरीद कुछ न रहा है तो तुको माड़ेगा कि छोड़ेगा क्या बोलता है चले जाओ के दुकान पर सब्सक्रीया आए का साला सब मेरा time इंबेस्ट कर दिया भार दिने जगह से लेकर गए पूरा दिन आ करके बाद कुछ खरता हुरता है यह जुटे काता था यह दिखाओ वो दिखाओ वो दिखाओ थोरा और अधिया दिखाओ अग्को चली आने कि है घना दीमेरिट है ने इसका प्रोडाइपिंग की डिमेरिट है की नहीं है कि अगर एक बार हमने मोडल जब तक कक्स्टमर इसके ऊपर में अगरी नहीं करेगा इस चीज के ऊपर में कास्टमर जब तक एगरी नहीं करेगा anlat तक तो design, implementation और maintenance को भूल जाएंगे हम लोग इस बात पे इस prototyping पे customer से हाख आवा लेना बड़ा मुश्किल काम है भाई, क्या बोला है, क्या बोला है जी, जिग्यासु, जिग्यासुलाल, बाग गया, क्या बोला मनिकांद, इस पे customer से हाख कहवाना मुश्किल काम है, क्या असान काम है, बहुत मुश्किल काम है, customer हाख बोले, इसमें बहुत महनत करना पड़ेगा, क्या बोलता है रितेस, महनत करना परेगा, क्या हाख कहवाने के लिए, क्या बहुत मुश्किल काम है, इसमें हमेशा कूल दिमाग वाला को अखा जाता है, कूल दिमाग वाला को समझ रहे, कूल दिमाग वाला मतलब ठंडा रहा है हमेशा, ना तो customer आकर के 4 बार, 5 बोले के, change करो, बाग, तश्रा बहुत मुश्किल करना परेगा, इसमें होता है, समझ रहे, इस चीज़ को समझ रहे हैं, तो ऐसा भी हो जाता है, कि मागे माता खराब कर दिया भाग तुम भार दिन माता खराब कर रहा है मेरा हम नहीं करेंगा तुमार का खागो जा नहीं है या मैरे पास system है ही नहीं आग लृह कभी दुकान पर ऐसा सामरा हुआ होगा आप लोग वा था कभी तब इसी चीज़ को हम लोग क्या बोला है prototyping prototyping मैं सब से पहले हम system designation से पहले क्या करते है prototyping करते है prototyping करने का मतलब customer के सामने में जौन जौ भी हम system बना रहे हैं उसका एक छोटा सा dummy रख देते हैं dummy समझता है sample कि यही सब चाहर हेते हैं और यही सब चाहरे ते आप जो कहानी सुनाया होता यह कि जब भी कोई सिस्टम बनाते है तो उसमें कस्टमर आता है हमारे पास और कस्टमर आकर कहानी सुनाता हमको यह नहीं कि मुर्गा था मुर्गी था चिडिया था बच्चा था ऐसा कोई कहानी नहीं यह वो सुनाता है कि हमको सिस्टम में चाहिए क् ओवराल हमने सिस्टम में क्या चाह रहे हम लोग वा करके सीधा आपको इस तरीके से कहा नहीं सुनाएगा हमारा एक और और जिसन है उसमें जो है एक और आदमी है क्या करता है पैसा चुरा लेता है कोई ऐसा टेकनिक बना दीजिए कि हम पैसा लाब है तो उसमें एकदम सेव हो जाए इस तरीके से मान हो जाए माल निकले गोडाम में से माली फेंटॉस में तो कोई नया मल अगर उस में आए तो किसीो डीव जोड दें तो पर उसके बाद既़ेशन, और उसके बाद इंपमेंटिशन, और उसके बाद maintenance, समझ में आई बात या बाउंस हो गया, क्या बोला है, लिखेगा रिखेगा फ्रोटोटाइपिंग, लिखेगा प्रोटोटाइपिंग is also a technique of system प्रोटोटाइपिंग में जो हम लोग बात कर रहे थे प्रोटाइपिंग कहने का मतलब हो गया कि हम लोगों ने कस्टमर के सामने में जो भी कस्टमर रिक्वेस्ट लेकर के आया उसका हम लोगों ने क्या करा प्रोटोटाइप करा लिखिये गा in this in this SDLC process first of all we develop our sample in front of किसके सामने है customer customer according to its need this process is called prototyping a prototyping during prototyping during prototyping we perform four different types of work four different types of work तीसरा customer verification तीसरा customer verification प्र प्रिएस कर ता प्रिक्वेस्ट से 2 . झाल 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 प्रोड़ाइपिंग के दौराण में क्या क्या प्रोसेस होगा? बोलो कुमलदास बोल बेटा क्या क्या प्रोसेस होगा इसमें? क्या क्या लिखे इप बॉक्स में? बोल यहाँ पे सारेस होगा? ए मैं कदे लिखे? इसमें होगा? बोल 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 इसमें क्या होगा? मुनेंदर राना इसमें क्या होगा? इसमें क्या होगा? इसमें क्या होगा? मॉडिफिकेशन नहीं कर देते हैं या इसी को कहते हैं कस्टमर साजेशन और यह क्या उसा फेज है? यह और यह जो मूव हो रहा है साइकल के रूप में इसको ही हम लोग बोलना है कौन सी चीज? प्रोटो टाइपिंग इसको हम लोग क्या बोलना है? प्रोटो टाइपिंग तो जो भी मेरा प्रोटो टाइपिंग है इस प्रोटोटाइपिंग के दौरान में तब तक ये साइक्लिक वे में मूव करता रहेगा जब तक मेरा कस्टमर ये न कह दे कि हाँ भाई हम यही सिस्टम चाहते हैं और वो सेटिस्वाइड न हो जाए और एग्रिमेंट न दे दे कि हाँ मेरा सिस्टम आप डिजाइन कर दो हम चाहरा है जब सिस्टम डिजाइन करने के लिए उसके बाद भी ठेट सारा काम होता है उसके बाद उससे पूस्टे ने में सिस्टम चाहिए तो बोलता है ठीक है 2 लाक में काम हो जाएगाzel पूला एक साल बास बाद में संधा रहा है कि इसका बहुत कोस्ट बता रहे हो आप तो SRS दिस्ते में हमने किया उसका जो प्रोटोटाइपिंग कर रहे हैं उस दौरान में यह मुझे को बताते हैं कि आप यह वाला सिस्टम का जो आप यह डिजाइन कर रहे हो इसको हटा दो इतना पैसा कम हो जाएगा इसके बदला में यह चीज होता है असर्चम करेंगे बार निंगे उसस्टम डिजाइन में जाते हैं और जाते हैं लिगए यह स्था बैसे हंसे हारम कोभेश गंग आप आपन थीमिंट चाहर ने पाहरा है निगेदाश का और यह कंशार बाद यूषू फ्रane एक बार गया थे हम साधी में कोट दिलवाए थे तो इडिनोवा में तो हमको तिकुना पैसा ले लिया था वही चीज है काम उसको हम जल्दी हमको चाहिए तो पैसा जादा डिमांड करेगा आप कभी भी देंगे अपने मनमाफिक काम करेंगे तो हमारे पास कहनके ना पर प्रॉटटाइपिंग प्रोटोटाइपिंगिंग इस प्रॉसट को हम लोगङ बोलते हैं यही prototyping है अब prototype model क्या होगा जिसमें prototyping होगा वही नब prototype model होगा जी प्रोटोटाइप model जो होगा SDLC में prototype model मडल होें जिसमें प्रोटोटाइपिंग हो रही है वो प्रोटोटाइट मोडल है, क्या बोलता है। अब प्रोटोटाइपिंग की बात अगर हम लोग करें तो प्रोटोटाइप मोडल की सको मिट आ पहे हैं। अज़ा से้, झाल झाल आदर से नंजान पाड़ रहा है निने किसादी भी आमे खाली घुमाई दई झाल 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 पाड़ आहा है? बात समझ में आई बाउंस हो गया प्रोटोटाइपिंग ये तब तक होता रहे गया जब तक कस्टमर ये न बोल दे कि वाई हमको यही चीच चाहिए जैसे वो यस बोलता है हम लोग करते ठीक है बिटा अब हो गया मेरा काम अब तू यस बोल दिया न अब तुम जाओ अब मेरा काम है उससे यस बोलवाना किसी चीज पर बड़ा कठिन काम है देखाए दुकान पर कपरा ले दे लेने जाते हो तो कपरा का उसको बोलवा देना हम उसकी पैक कर दो बड़ा मुस्किल काम है नहीं आप बुश्टे के वैसे ही जो एक लेवर काम करता है जो आपको कपड़ा दिखाता है या मोबाइल के दुकान पे जो आदमी काम करता है उसके पास में सॉफ्ट स्किल के अलावा हा और भी बहुत कुछ होता है ताकि वो आपको एकदाम सैडिस्फाइड कर दे कि नहीं यही चीज है इतना उसका फीचर आपको बताने लगेगा कि आपको अगदूर यही ले ले लते हैं बड़ा बढ़िया लग रहा है बात समझा है हलो यह बात समझा है हम क्या कह रहे है इस डाइग्राम को बनाएगा इस प्रोटोटाइपिंग अब एक बात बता हो क्या नाम है आदर्स कुमार अगर यह वाला फेज मेरा कम्प्लीट हो जाता है प्रोटोटाइपिंग अगर कम्प्लीट हो जाती है बिटा तो इस काम में तो कम समय लगेगा मेन काम क्या है कस्टमर से हाँ कहवाल है न वही न तो यह जो है यूजर का क्या बचा देता है एफर्ड भी बचा देता है और टाइम भी बचा देता है क्योंकि सिस्टम डिजाइनेशन फेज में हम इन ही नहीं कर रहे हैं हम कर क्या रहे हैं उसके सामने में सांपल तयार करके बोले हैं यह लोगे यह लोगे यह लोगे कि यह लोगे कैसा चाहिए तूंको बोलो एफर्ड भी बच रहा है डिजाइनेशन फेज में तो हम आया नहीं तो ना तो हमको लेवर लाना परा ना तो हमको रिसोर्स लाना परा नहीं कुछ अपना उस पर एक्सपेंस करना परा सिर्फ उसको एक पेप का हो लिरे मोबाईल खराब हो गया का है तब कैसे पढ़ेगा तो मोबाईल तर पास नहीं है कई से होगा आदो कैसे पढ़ेगा एक मोबाईल ले लो दादाजी है दादाजी नहीं खड़ी सकते है तब कैसे क्लास करेगा यह बताओ तो यह काम करेंगे वीडियो रिकर्ड करकर रख देंगे आप वहां से यूटीब बता देंगे यूटीब से कभी जाकर करका तो वहां से पढ़ ले ना लिंक भेज देंगे उसका हाँ भाई देखेंगे आप जो प्रोटोटाइपिंग है चुकि इस चीज़ में तो हम लोग इन कर नहीं रहें रियल का वर्क तो हम लोग कुछ कर नहीं रहें सिर्फ कर क्या रहें सिर्फ कर क्या रहें मॉडल तयार करके यूजर जो हमारे पास में कस्टमर आता है उससे साटिस्वाइड हो रहे है उसको साटिस्वाइड कर रहे है तो ना तो हमारा एफर्ड लग रहा है ना तो मेरा पैसा खर्चा हो रहा है ना ही कोई रिसोर्स लग रहा है तो यह हमारा यूजर का क्या बचा देता है, जो मेरा system developer है या system analyst है, उसका क्या बचा देता है, effort भी बचा देता है और time भी बचा देता है, इसके अलाबा, इसका जो मेरा srs है, जो मेरा prototype model है, इसका output एकदम exact वही होता है, जो customer कहा के गया है, बात समझा है मेरा, तो इसका दूसरा merit क्या है, customer satisfaction, बात समझा है कि नहीं, customer जौन सा चाहता है, वही चीज़ हम उसको बना कर ये देंगे, तीसरा merit क्या है, कि system develop हो जाने के बाद, customer उसको लेने के लिए कभी refuse नहीं कर सकता, क्यों नहीं कर सकता भाई, आदर्स, आदर्स रंजन, बोलो, क्यों नहीं कर सकता, customer, क्यों नहीं कर सकता, customer, उसको verify करके उस पे return दे चुका है कि हमको यहीं चाहिए, समझे हो ना, अगर बात में हो कह गा है कि नहीं हमको यह नहीं चाहिए, तो उसके उपर में case बनेगा है कि नहीं बनेगा, customer का पैसा उसमें, developer का designer का उसमें पैसा परबाद हुआ है भाई, अगर हूँ कह रहा है कि नहीं हमको यह नहीं चाहिए, तो कह गा है लिखकर के कौन गया था भाई, लिखकर तो रहे तो रहा हुसा गया था, कि नहीं लेंगे हम, यह नहीं साइन किया था भाई, बात समझ रहा है मेरी बात, जो हम कह रहे है समझ रहे हो, तो वहीं चीज है कि जो customer यहां पे satisfied हो चुका है, वो sign करके दे चुका है, कि हमको यहीं चीज चाहिए, अगर system develop हो गया, तो उसके बाद में customer कभी भी क्या नहीं कर सकता है, refuse नहीं कर सकता कि हम नहीं लेंगे इसको, क्योंकि अगर वो refuse करता है, तो उस case में वो जेल जाएगा, बाद समझ रहोगी नहीं, क्योंकि किसी का भी 2,5,000,000 रुपईया खर्चा हो रहा है system designation पे, और बाद में जो बन के तयार हो जाना तो कहता है कि हम नहीं चाहरा है थे वहीं कहा है बना दिया, तो लिक्कर के कौन दिया था, तुरा ससुर्ज आके दिया था लिक्कर के, बात समझ रहा है जो हम कह रहें, तो वहीं चीज़ है refuse नहीं कर सकता उसको, कभी refuse नहीं कर सकता, ये ठीक है prototyping समझ में आ रहा, अब इसका demerit बताओ, demerit क्या होगा इसका, पहला demerit है कि customer को satisfy करने में, मतलब prototype करने में बहुत ज्यादा समय लगता है, नहीं, मतलब time consuming process है, prototyping is a time consuming process, है क्या, बहुत ज्यादा समय लेगा है, तीसरा, irritate करता है, किसको, developer को, developer को क्या करेगा ये, irritate करेगा, irritate मतलब समझता है, खिजा देगा है, मन खिजा देगा, मर्ट सलेगा, मन को क्या करेगा हो, तकलीफ में डाल देगा, ये बनाया के हम उसको दिखा रहे हैं, वार बार कर रहे हैं, उमको नहीं चाहिए, मता कराब होगा कि नहीं होगा, होगा न मता कराब, हेलो, हेलो, दिमेरिट बताओ, तीसरा, हम लोग डिजाइनेशन फेज में कभी नहीं कर पाएंगे, जब तक, जब तक, कस्टमर हा न बोले भाई, क्या, तो इसका मेरिट भी है कुछ, और कुछ दिमेरिट भी है, क्या बोलता है, कुछ मेरिट कुछ दिमेरिट है न, आपका काम रहा, prototype model का merit और demerit लिखना हो जाएगा merit क्या क्या है demerit क्या क्या है यह समझ में आ गया था क्या हुआ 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 है यह अनिट 3 आपका टाइम नेट हो चुका है ठीक है जी क्या हुआ हाएगा जीक क्यां हुआ हुआ है क्या हुआ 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 है झाल झाल